मौसम विभाग ने प्रदेश के दक्षिणी और पश्चिमी इलाकों में भारी बारिश की चेतावनी दी है। इस बीच राजनांदगांव, कांकेर, बीजापुर, सुकमा और नारायणपुर जिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। प्रदेश के अन्य इलाकों में भी हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। आज राजधानी रायपुर में सुबह से बादल छाए रहे, लेकिन दोपहर में धूप निकली। मौसम विभाग से मिली जानकारी के अनुसार मानसून द्रोणिका मध्य समुद्र तल पर पश्चिमी छोर हिमालय के तराई में स्थित है। इसके असर से आगामी 24 घंटे के दौरान प्रदेश में अधिकांश स्थानों पर हल्की से मध्यम वर्षा होने या गरज चमक के साथ छींटे पड़ने तथा आकाशीय बिजली गिरने की संभावना है। मानसून सक्रिय होने से कांकेर जिले के कोयलीबेड़ा क्षेत्र में बीते दो दिनों से हो रही बारिश के चलते जनजीवन प्रभावित हुआ है। मिडकी नदी उफान पर है। इस नदी पर पुल नहीं है और स्थानीय ग्रामीण जान जोखिम में डालकर एनिकट से नदी पार कर दूसरी ओर जा रहे हैं। नदी के उस पार बीएसएफ के तीन कैंप और बाहर से अधिक गाँव भी हैं। बारिश होने से इन स्थानों का जिला मुख्यालय से संपर्क टूट जाता है। इधर लगातार हो रही बारिश की वजह से भिलाई के सुपेला स्थित आकाशगंगा व्यावसायिक परिसर पूरी तरह जलमग्न हो गया और दुकानों के भीतर पानी भी भर गया। इस वजह से व्यापारियों को काफी नुकसान हुआ है। दुकानदारों का कहना है कि नगर निगम अधिकारियों की लापरवाही की वजह से उन्हें काफी नुकसान हुआ।
आकाशगंगा के अंदर में पृथ्वी इलेक्ट्रॉनिक्स के नाम से शोरूम है इलेक्ट्रॉनिक्स का, जिसके अंदर में आपने अभी देखा कि मेरे टीवी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन ना आपके कूलर, मिक्सी, आरओ सिस्टम पूरे पानी के अंदर में पूरे तैर रहे हैं, एकदम ही पूरे सत्यानाश हो गए। मेरा लाखों रुपए का नुकसान हो चुका है इसके अंदर में, पूरी बर्बादी हो गई। आज मैं इस दुकान को।
फर्नीचर की दुकान है सर, पूरा माल नीचे से सब खराब हो गया, पूरा पानी लग गया पूरा उस पर और हम लोग पैंतीस चालीस साल से यहाँ बिजनेस कर रहे हैं, हमने ये स्थिति नहीं देखी। कभी भरता भी था पानी वानी, थोड़ा बहुत आ भी जाता था तो निकल जाता था। अब ये ब्रिज के बंद चलने के कारण है, निगम की लापरवाही का है कि ये सब कुछ भी हुआ नहीं और ये पूरा पानी अब पानी बंद होकर के आई थिंक पाँच से छः घंटे हो गए और अभी तक पानी क्लियर नहीं हो पाया है यहाँ।
भिलाई शहर की निचली बस्तियों में भी लोगों के घरों में पानी भर गया। इस वजह से उन्हें काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है।